नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का मेरे यूटूब चैनल पर दोस्तों इससे पहले भी मैंने कुछ वीडियो बना रखे हैं अगर आपने अभी तक उन वीडियो को नहीं देखा हैं तो उन वीडियो को भी जरूर देखें दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए है और वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज सस्क्राइब जरूर करें आज हम इस वीडियो में 15 मैत पुण प्रश्ण करने वाले हैं तो आप सब वीडियो को शुरू से अंतक जरूर देखिए चलिए तो शुरू करते हैं आज का पहला कुशन कल के वीडियो में आपसे एक कुशन पूचा था उसका अंसर इस वीडियो में आपको मिल जाएगा पहला कुशन है खिलापत अंदोलन को किस से जोड़ कर देखा जाता हैं ओप्शन ए है भारत का विबाजन ओप्शन भी है हिंदू-मुसलिम एकता ओप्शन C है हिंदू-मुसलिम दंगे और ओप्शन D है भारती राइश्टी कांग्रेस का विबाजन दोस्तो यही प्रस्ट था जिसका आंसर आपको कमेंट करके बताना था तो इसका आंसर अभी आपको मैं बता दूँगा तो इसका राइश्ट आंसर है ओप्शन नमबर बी जो किया हिंदू-मुसलिम एकता कुछिन नमबर दो है चोल सामराज का अंत किस ने किया ओप्शन A है सी आरदास ओप्शन B है मुहम्मद गजनवी ओप्शन C है मुहम्मद गोरी और ओप्शन D है इन में से कोई नहीं दोस्तो आज भी इस वीडियो में मैं आपसे एक कुछिन पूछने वाला हूँ उस कुछिन का आपको आंसर कमेंट करना है मुझे तो इसका राइट आंसर होज़ेगा ओप्शन नमबर दी इन में से कोई नहीं कुछिन नमर तीन है स्वराज पार्टी का गटन कब हुआ ओप्शन A 1923 ओप्शन B 1921 ओप्शन C 1925 और ओप्शन D 1928 स्वराज पार्टी का गटन कब हुआ यह आपको आंसर कमेंट बताना है तो इसका राइट आंसर हो जाएगा 1923 ओप्शन नमबर है इसका राइट आंसर हो जाएगा स्वराज पार्टी का गटन कब हुआ तो वह होता 1923 में अगला कुछिन है कुछिन नमबर चार आजाद हिंद पोज का गटन कब हुआ ओप्शन ए 1937 ओप्शन बी ए 1942 ओप्शन सी ए 1943 और ओप्शन डी ए 1945 लगाईए अपना अपना आंसर और कमेंट कीजिए कुछिन नमबर चार का राइट आंसर आजाद हिंद पोज का गटन कब हुआ तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ओप्शन नमबर बी जो किए 1942 आजाद इंद पोज का गटन 1942 में हुआ था अगला कुछिन है कुछिन नमबर पांच गुरुदेव की उपादी किसके साथ संबन्ध है ओप्शन ए है भीमराव अमेडगर ओप्शन भी है विपिंच चंद्रपाल ओप्शन C है रविंदर नाट टेगोर ओप्शन D है सिया अरदास तो बताएगे कुछिन नमबर पांच का राइट आंसर और कमेंट कीजिए तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ओप्शन नमबर C जो किये रविंदर नाट टेगोर गुर्देव की उपादी किस के साथ संब्धी थे हैं तो वह है रविंदर नाट टेगोर गुर्देव रविंदर नाट टेगोर को ही कहा जाता था अगला कुछिन है कुछिन नमबर 6 अफ्रिका के देशो पर सबसे पहले किसने आकर्मन किया ओप्शन A फ्रांसीजी ओप्शन B अंग्रेज ओप्शन C जर्मन और ओप्शन D इन में से कोई नहीं लगाए अपना अपना अंसर और कमेंट कीजिए किस नमर छे करा राइटा अंसर तो क्विशन नमर 6 करा राइटा अंसर जाएक ओप्शन नमर ए जो कि है फ्रांसीसी अफ्रीका के देशो पर सबसे पहले आकर्मन फ्रांसीसी ओप्शन न किया था अंग्ला कुशन है क्विशन नमर 7 बिना परति निदित्व के कारादान नहीं नारा का सम्मझ्द है Option A, France की क्रांती Option B, British नागरिक युद Option C, भारती राष्ट्री अंदोलन Option D, अमेरिका स्थन्ता युद तो कुछिन नमर साथ का राय टांसर हो जाएगा Option D, जो कि अमेरिकी स्थन्ता युद बीना प्रतिनितित के कारादा नहीं नारा का सम्मन्द हैं तो वह हैं अमेरिकी स्थन्ता युद से अगला कुछिन है क्विशन नमर आठ पुनर जाकरन अंदोलन किस देश में शुरू हुआ Option A, इंगलेंड Option B, फ्रांस Option C, इटली Option D, इस्पेन तो इसका राइट आइंसर कमेंट कीजिए पुनर जाकरन अंदोलन किस देश में शुरू हुआ था तो वह आता इटली में Option No.6 का राइट आइंसर हो जाएगा पुनर जाकरन अंदोलन इटली देश में शुरू हुआ था अगला क्यूशन है, क्यूशन No.9 रूसी क्रांती, 1917 के समय, रूस का जार कौन था? Option A, निकोलस दीती है Option B, अलेकजंडर तरती है Option C, अलेकजंडर दीती है और Option D, लेनिन कमेंट कीजिए Question No.9 का रूसी क्रांती, 1917 के समय, रूस का जार कौन था? तो बथा, निकोलस दीती है Option No.A, इसका रूसी क्रांती, रूसी क्रांती, 1917 के समय, रूस का जार, निकोलस दीती है था अगला क्यूशन है, Question No.10 दुरूराश्ट्रो, देश में कौन सा देश सामिल नहीं है Option A, जर्मनी Option B, जापान Option C, इटली Option D, फ्रांस की राज़दानी, पेरिस तो इसका राइट आंसर हो जाएगा Option D, जो कि यह फ्रांस की राज़दानी, पेरिस मतलब फ्रांस देश दूर राश्टोक में से सामिल नहीं है अगला कुष्यन है, कुष्यन नमर 11 मित राश्ट में कौन सा देश सामिल नहीं है Option A, अमेरिका Option B, इटली Option C, रसिया Option D, युनान तो मित राश्ट में कौन सा देश सामिल नहीं है आंसर बताईए, कमेंट कीजिए Qष्यन नमर 11 का राइट आंसर हो जाएगा Option D, जो कि युनान मित राश्ट में युनान देश सामिल नहीं है अगला कुष्यन है Qष्यन नमर 12 रूस क्रांती का मुख्य करण था आपको बताना है रूस की क्रांती का मुख्य करण क्या था Option A, रूस में उद्योगिक, विकास में कमी Option B, किसान पर रिन का भारी बोज Option C, रूस की जनता पर दमनकारी कानून और Option D है, बारी अकाल तो कुष्यन नमर 12 का राइट आइंसर कमेंट कीजिए रूस की क्रांती का मुख्य करण क्या था तो वह था रूस की जनता पर दमनकारी कानून Option नमर 6 का राइट आइंसर हो जाएगा रूस कुरांती का मुख्य करण रूस कुरांती का मुख्य करण रूस की जनता पर दमनकारी कानून कुशन नमर 13 पासिवाद विचारदारा परवर्तक था Option A मुसोलिनी Option B एडॉल्प हिटलर Option C साइमन Option D इनमेंसे कोई नहीं Option A पासिवाद विचारदारा का परवर्तक मुसोलिनी था अगला कुशन है Q14 पंच सील पर भारत और चीन ने कब हस्ताक्चर किये थे Option A उननिसो चोपन Option B एए उननिसो चपन Option C एए उननिसो चपन Option C एए उननिसो पासट और Option D एए उननिसो साट कमेंट कीजिए Q14 का राइट आंसर पंच सील पर भारत और चीन ने कब हस्ताक्चर किये थे तो इसका राइट आंसर चाहिए Option A जो कि है उननिसो चोपन पंच सील पर भारत और चीन ने उननिसो चोपन में हस्ताक्चर किये थे अगला कुशन है Q15 चीन ने भारत पर कब आक्रमन किया ओप्षण A है 1961 ओप्षण B है 1962 ओप्षण C है 1975 और ओप्षण D है इनमें से कोई नहीं तो बताईए चीर ने भारत पर कब आक्रमन किया तो इसको राइट आंसर हो जाएगा ओप्षण नूमबर B जो कि है 1962 चीर ने भारत पर 1962 में आक्रमन किया था और यह आज का क्विशन आपको आपको इस क्विशन का राइट आंसर मुझे कमेंट करके देना है इरान का पुराना नाम क्या है ओप्षण A है परसिया ओप्षण B सेलिजबरी ओप्षण C है श्याम और ओप्षण D है विएना दोस्तों इस question का आपको इसका right answer आपको मुझे comment करना है दोस्तों कैसा लगा ये वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो please like, share and subscribe ज़रू करें साथ ही में अपने दोस्तों के शाथ में पिशेर करें मिलते हैं अगले वीडियो में तब तब अपना ख्याल रखियेगा